सब लोग आ चुके हैं क्या? हाँ भाई सब लोग आ चुके हैं। तो dinkum के और एक मजेदार वीडियो में आप सबका भाई स्वागत है। एंड आज भाई इधर बहुत सारा चीज करने वाले हैं, तो वीडियो तो भाई एंड तक जरूर देखना। एंड पिछले वाले वीडियो में हम लोग बोले थे भाई इस साइड में जो भाई फ्यूचर प्लान है ना वो सबसे ज्यादा भाई ब्राइट है। एंड इस साइड में रुको, इधर तो भाई मैं फ्लाई पकड़ लिया इधर एक, एंड इससे भाई प्रॉफिट हो जाएगा भाई, साइड इनकम चलेगा इधर। तो चलो भाई आगे चलते हैं। एंड ये वाला जो जमीन देख पा रहे हो ना, इसको भाई मैं अभी फ्लैट कर रहा हूँ। तो जो भाई ऊंचा नीचे जो जमीन था उसको अभी भाई मेरे को एकदम फ्लैट करना है। अभी तो भाई आधा कंप्लीट हुआ है एंड आधा करना भाई बाकी है। एंड इधर से ही होता है भाई हमारा फ्यूचर प्लान। आगे सब कुछ भाई बताएंगे, टेंशन ना लो। लेकिन उससे पहले भाई आप लोग वीडियो देख रहे हो, सब कुछ एंजॉय कर रहे हो तो लाइक करना ना भूलना एंड Subscribe कर देना यार। तो इससे क्या होगा भाई, मेरे को बहुत ज़्यादा भाई मोटिवेट मिलेगा। तो इस साइड में भाई जो सॉइल है, सॉइल को भाई मैं इधर ले लेता हूँ। एंड इधर से ना मेरे को भाई अभी मेन काम करना स्टार्ट होगा। तो चलो इधर भाई इस साइड में तो आधा काम अभी कंप्लीट हो चुका है। 2 दिन से भाई सेम टू सेम ही काम कर रहा हूँ, मतलब इधर फ्रूट खा रहा हूँ, एनर्जी भाई मिल रहा है एंड उससे भाई ये सब काम कर रहा हूँ। तो चलो भाई आगे चलते हैं। आगे भाई मेरे को बहुत सारा मिट्टी इधर लेके आना है। एंड ये वाला जो बेलचा देख पा रहे हो मेरे पास अभी 2 है। एंड मैं सोच रहा हूँ भाई और एक इधर खरीद लूँ, क्योंकि भाई एक बेलचा से भाई एक ही बार मिट्टी आता है। एंड एक एक बार करके भाई काम करूंगा तो भाई दिन हो जाएगा, मतलब समझ सकते हो भाई, मतलब अभी तो भाई दिन हो रहा है, रात हो जाएगा। अभी भाई मेरे पास 3 बेलचा होगा तो फटाफट से भाई मैं इधर मिट्टी को ला सकता हूँ। एंड ये काम भाई जल्द से जल्द एकदम कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो भाई इस साइड में चलते हैं एंड इधर से भाई मिट्टी को कलेक्ट करते हैं। एंड फिर भाई मैं जॉन के उधर जाऊंगा एंड एक भाई बेलचा भी परचेस कर लूंगा। तो चलो इधर मैं आ चुका हूँ एंड जॉन से बात करने के बाद भाई मैं इधर एक सावल भी परचेस कर चुका हूँ। तो इस साइड में भाई जो इधर घास फूस है ना, पहले रुको उसको पहले भाई काट देते हैं। एंड इधर जो लुक होगा मैं आपको बाद में दिखा दूँ भाई, बहुत ज़्यादा काम करना बाकी है इस साइड में। तो देख सकते हो भाई ऐसा अभी हो चुका है। एंड इधर भाई थोड़ा बहुत काम अभी बाकी है एंड धीरे धीरे भाई वो भी काम हो जाएगा। तो चलो इधर भाई जो बाकी है ना उसको भाई फटाफट इधर लेते हैं एंड आगे चलते हैं भाई, उधर भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो फाइनली भाई इस साइड में ये वाला फील्ड देख लो, मतलब इधर जो घास फूस था ना उसको भाई मैं एकदम क्लियर कर चुका हूँ। एंड रात में भाई थोड़ा बहुत इधर दिक्कत होता है भाई, इधर कुछ भी लाइट नहीं है ना। तो आज मैं सोच रहा हूँ भाई थोड़ा बहुत इधर टॉर्च build कर लेते हैं। एंड साइड से भाई मेरा इधर कुछ माइलस्टोन अनलॉक हो चुका है, तो देख लेते हैं भाई कौन सा वाला माइलस्टोन है। तो ये वाला आइलैंड में भाई मैं 20 किलोमीटर चल चुका हूँ, तो उसी का भाई माइलस्टोन है। एंड चलो आगे तो भाई मेरे को बहुत ज़्यादा काम करना होगा। एंड स्किल पॉइंट भी अभी बहुत ज़्यादा है, 1700 के करीब। एंड लाइसेंस भी भाई मैं बहुत सारा परचेस कर सकता हूँ, तो आज इस वाले वीडियो में भाई करूँगा बहुत सारा लाइसेंस परचेस। तो आगे चलते भाई क्राफ्टिंग टेबल पे एंड टॉर्च का भाई रेसिपी देख लेते हैं भाई क्या करना होगा मेरे को इस साइड में। तो सबसे पहले टॉर्च में इधर ओपन करते हैं, तो इधर चाहिए भाई मैनग्रोव स्टिक, ओके। तो इसको भाई मेरे को इधर build करने के लिए भाई ये सारा चीज़ चाहिए।
ओके तो ये देख सकते हो भाई अभी एनर्जी ना तुम्हारे भाई का बहुत ज़्यादा लो है। एंड ये जो गाम लॉक्स है उसको भाई मैं बाद में एकदम कलेक्ट करूँगा। एंड जो भाई सामने मेरे पास है ना भाई, जो इधर सीड है उसको कलेक्ट करने के बाद मैं अभी सोने के लिए चला जाऊँगा, क्योंकि एनर्जी देख ही सकते हो, मतलब अभी तो भाई इधर ब्लैकआउट हो जाएगा। कारण में भाई जैसा होता है ना ब्लैकआउट, ऐसा ही भाई। तो आज भाई इधर जॉन के उस साइड में सेल भी कुछ नहीं किए थे, तो आज भाई प्रॉफिट वॉफिट कुछ भी नहीं होगा। एंड सुबह सुबह तुम्हारे भाई आ चुका है इधर भाई, ये क्या चीज़ है इधर भाई? शायद से कुछ मेरे पास मेल आया है या मैसेज आया है। ओके ओपन करते हैं। ओके तो भाई इधर भाई बुशलैंड में कुछ एक न्यू बाग आया है एंड उसके बारे में भाई मेरे को ये बता रहा है। ठीक है भाई मैं बाद में देख लूँगा, वही चीज़ है भाई इधर। तो thank you भाई बताने के लिए। एंड और एक चीज़ आया है इधर, ये भाई जो हमारा दादी है भाई पास में ही तो है इधर, भाई मैसेज लेने का भी क्या ज़रूरत था। ओके तो ये भाई मेरे को गिफ्ट दिया है भाई 3 बार, मतलब 5 5 3 बार, मतलब बहुत ज़्यादा भाई। तो आज भाई इधर बहुत ज़्यादा मेरे को काम करना होगा। एंड मेरे को भाई एक न्यू इधर, ओके तो ये है भाई न्यू माइलस्टोन। एंड जिसके साथ भाई मैं फ्रेंडली एकदम भाई बातचीत करूंगा। एंड उधर से भाई मेरे को एक मेल आएगा। एंड इधर देखो अभी इस साइड में भाई जितना घास फूस था अभी तो भाई ज़्यादातर क्लियर हो चुका है। एंड लुक देख सकते हो भाई ऐसा हालत है। एंड इधर से भाई रुको, सबसे पहले ना मैं आपको एक काम करूंगा, इधर से मेरे को भाई जाना होगा एंड टॉर्च के लिए भाई बहुत सारे चीज़ लेके आना होगा। तो चलो सबसे पहले भाई दादी के पास चलते हैं एंड लाइसेंस के बारे में भाई पूछ लेते हैं। मेरे को भाई बहुत ज़्यादा भाई लाइसेंस चाहिए। एंड इधर भाई 2000 हो चुका है भाई स्किल पॉइंट, तो लाइसेंस भाई एकदम भर भर के लेंगे। तो चलो सबसे पहले भाई ये वाला लाइसेंस ले लेते हैं। एंड इससे भाई मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा, मतलब हंटिंग में भाई बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो ये भाई स्पेयर भी है। तो चलो भाई आगे चलते हैं। एंड आगे जो भाई इधर ट्रैप वाला लाइसेंस है उसको भी भाई मेरे को इधर परचेस करना होगा। तो इधर भाई परचेस भी कर चुके हैं, 2 ब्लू प्रिंट भी भाई मेरे को इधर मिल चुका है। एंड नेक्स्ट ये वाला जो फार्मिंग वाला है वो भाई कर लेते हैं। तो इधर भी आराम से एकदम फार्मिंग कर सकते हैं, कुछ भी इधर भाई टेंशन वाली बात नहीं है। एंड जो फ्यूचर प्लान है ना मैं आपको बाद में उधर सब कुछ दिखाऊंगा। तो इस साइड में भाई मेरे को और एक इधर लाइसेंस ले लेता हूँ। तो इसमें क्या होगा भाई, तो ये वाला जो बार्ड है, बार्ड कैम है, मतलब इधर भाई कुछ बार्ड्स इधर भाई रह सकता है, ऐसा ही चीज़ इधर भाई होने वाला है। मतलब बहुत सारे लाइसेंस इधर भाई परचेस कर चुका हूँ। एंड जो भी अभी लाइसेंस है ज़्यादातर भाई इधर 500 स्किल पॉइंट या भाई 1000 स्किल पॉइंट, तो इधर भाई देख ही सकते हो। तो सबसे पहले ना ये देख सकते हो, ये वाला जो फील्ड है ना, ये वाला आइलैंड का भाई एकदम मेन जगह है, मतलब मिडिल पॉइंट आप इधर भाई बोल सकते हो। तो ये वाला लोकेशन को भाई एकदम मैं मार्क कर चुका हूँ। एंड इधर से भाई स्टार्ट होता है फ्यूचर प्लान एंड जॉन के लिए भाई परमानेंट इधर एक शॉप। तो इधर भाई दादी के साथ बातचीत तो सब कुछ हो चुका है कंप्लीट। एंड इसको बनाने के लिए भाई मेरे को 75,000 गोल्ड मतलब समझ सकते हो भाई इधर एक डीड की तरफ एकदम लेना पड़ा एंड मेरे को भाई बाद में उसको भाई पे भी करना है। तो इधर भाई जो परमानेंट शॉप है उसको build करने के लिए भाई बहुत सारे मटेरियल्स भी मेरे को चाहिए। तो उनमें से भाई एक है पाम प्लैंक साइज से ऐसा ही नाम था। तो इधर भाई मेरे को बहुत ज़्यादा भाई पाम ट्री काटना होगा एंड उधर से भाई वुडन लॉक्स कलेक्ट करना होगा एंड उधर घर में जाके टेबल सॉ से भाई उधर जो पाम प्लैंक है उसको भाई यूज़ करना होगा। मतलब बहुत ही ज़्यादा भाई डिफिकल्ट वाला, मतलब आप लोग भाई समझ चुके हो भाई क्या इधर होने वाला है। एंड चलो आगे चलते हैं। एंड मेरे को भाई टॉर्च बनाने के लिए भी वो सारे मटेरियल्स भी ढूंढना होगा। तो फाइनली भाई इस साइड में मैं जाते जाते भाई इधर मेरे को एक मैनग्रोव ट्री दिख गया, मतलब एक नहीं भाई बहुत ज़्यादा है। तो इधर से भाई मेरे को स्टिक मिल जाएगा शायद से। हाँ भाई इधर स्टिक तो मिल चुका है एंड ऐसे ही भाई मेरे को और एक दिख गया। तो चलो इसको भाई मैं कलेक्ट कर लेता हूँ एंड सीधा भाई घर में मिलता है क्योंकि एनर्जी भाई अभी बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। तो चलो फटाफट मिलते हैं। तो फाइनली भाई इस साइड में आ चुका हूँ एंड टॉर्च बना लेते हैं भाई सबसे पहले। तो रात में भाई इधर कुछ भी दिक्कत नहीं होगा और एक बना लेते हैं। तो इधर भाई टोटल 16 इधर टॉर्च हो चुका है। तो अभी तो भाई मैं आपको रात में लुक दिखाऊंगा भाई कैसा चीज़ है इधर होने वाला है। लेकिन इधर सबसे पहले भाई माइलस्टोन तो कुछ अनलॉक हो चुका है, कलेक्ट कर लेते हैं भाई। इधर स्किल पॉइंट भाई बहुत ज़्यादा हो चुका है एंड धीरे धीरे भाई ये कलेक्ट होता जाएगा एंड एक एक करके भाई न्यू लाइसेंस मैं अपडेट भी करता रहूँगा। तो भाई बहुत सारा चीज़ होगा। तो देख ही सकते हो भाई इस साइड में ना मटेरियल्स देख लो भाई बहुत ज़्यादा हो चुका है ना। अभी इधर टॉर्च को भाई मैं इस साइड में लगाऊंगा, तो इधर भाई एक लगा लेता हूँ इस साइड में एंड इसको भाई इस साइड में एक लगाता हूँ। देख सकते हो भाई इधर लाइट तो एकदम भाई बहुत ज़्यादा औसम दे रहा है एंड ग्राफिक्स भी अच्छा है। मतलब आप लोग कुछ न्यू गेम खेलना चाहते हो मैं सजेस्ट करूंगा भाई, अभी तो कुछ ऐसा गेम नहीं आया है जो न्यू खेलना चाहिए, तो ये वाला गेम खेलो भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। एंड पहले पहले जब आप खेलोगे तो कैमरा एंगल पे थोड़ा सा भाई आप लोगों को नाराज़गी हो सकता है, लेकिन इधर भाई सेटिंग है तो आप लोग भाई इधर कमेंट करोगे तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ऐसा बात नहीं है। तो इधर भाई देख सकते हो भाई इधर टॉर्च लगा दिया तो इधर भाई पूरा जो लुक है ना वो पूरा एकदम चेंज हो चुका है, मतलब ओपी लग रहा है भाई इधर चुम्बेश्वरी, मैं क्या ही बोलूँ। और तो चलो आगे भाई इधर फटाफट से चलते हैं एंड आगे भाई मेरे को बहुत सारा काम करना है। तो आज भाई इधर देख ही सकते हो कितना कितना भाई काम किए हैं एंड प्रॉफिट भी अच्छा खासा हो चुका है। तो दादी ने भाई मेरे को एक न्यू मेटर मेल भेजा है एंड मेल में भाई लिखा हुआ है कि लॉगिंग वाला एक न्यू लेवल का लाइसेंस आ चुका है, तुम आके भाई इधर परचेस कर लो। ओके मैं बाद में परचेस कर लूँगा, लेकिन उससे पहले भाई मैं ये वाला जो चेस्ट है चेस्ट को भाई इस साइड में लगा देता हूँ। दो भाई चेस्ट एनाफ है। एंड इधर भाई देख सकते हो बहुत सारा मटेरियल्स है। तो एक काम करता हूँ, अभी जो भाई थिन सील्ड है, मतलब सीड भाई थिन सील्ड नहीं, सील्ड तो अलग हो रहा है, तो थिन सीड है जो, तो थिन सीड को भाई मेरे को इस साइड में लगाना होगा भाई मटेरियल्स में। एंड इधर भाई जो काम है काम कंप्लीट हो जाएगा इस जॉन का भाई परमानेंट शॉप। तो चलो वो काम भाई कंप्लीट कर लेते हैं। एंड इस साइड में भाई ये वाला चीज़ है ना, तो इधर भाई मैं प्लेस कर देता हूँ एंड देखता हूँ भाई क्या बोल रहा है। ओके ओके बोल रहा है भाई कल तक इधर भाई कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो अभी तो भाई इस साइड में और कुछ बाकी नहीं है। तो इस साइड में भाई मेरे को एक बटरफ्लाई दिखा। ओके तो ये काम तो भाई आराम से हो चुका है। तो आगे चलते हैं, जॉन से बात करते हैं, उससे भाई कुछ इधर जॉब ले लेते हैं। तो फाइनली भाई जॉन से एकदम बातचीत हो चुका है। एंड इसको भाई चाहिए एक थीन बार। ओके तो मेरे पास भाई ऑलरेडी है जो भाई दादी ने मेरे को गिफ्ट किया था 5 थीन बार, एंड उनमें से शायद से अभी 2 बाकी है। तो चलो उसको भाई कभी काम फटाफट से कर लेते हैं। एंड ये भाई 3 बार मैं इधर ले चुका हूँ। तो इधर भाई कुछ, हाँ 3 बार ही है ना, हाँ भाई इधर 3 बार ही है। तो चलो टास्क में भाई इधर देख ही सकते हो भाई, इधर मतलब दादी ने बोला है भाई इधर 5 एकदम भाई बिल्डिंग बनाओ एंड उनमें से भाई तुमको इधर काम करना है बहुत सारा, तभी भाई इधर लोग आएगा। तो चलो इसका भाई दे दिया हूँ जॉन को भाई जो 3 बार है। एंड उसने भाई मेरे को एक गिफ्ट भी दे चुका है, मतलब एक भाई इधर टोपी दे चुका है भाई इधर। चलो वो टोपी भाई मैं आपको बाद में एकदम पहनने के बाद दिखाऊंगा, ठीक है। तो आगे चलते हैं। एंड ये देखो इधर भाई सुबह हो चुका है एंड बारिश तो भाई इधर रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो टोपी अभी देख सकते हो भाई ये वाला टोपी है। एंड अभी तो भाई ये काम खत्म ही नहीं हुआ है, बोल रहा था भाई टुमारो में भाई खत्म हो जाएगा। तो चलो आगे चलते हैं भाई, शायद से आज ये खत्म नहीं होगा। तो हाँ अभी भाई इधर बात करने वाले भाई फ्यूचर प्लान के बारे में। तो इस साइड में मैं इधर एक ड्राइंग करके मतलब आपको समझा दूंगा भाई क्या होने वाला है आगे। तो इस साइड में देख सकते हो ये जो भाई मिडिल वाला घर है वो भाई जॉन का परमानेंट शॉप है। एंड साइड में एक फ्रेंच दादी जी का एंड मेरा भाई घर होगा। एंड इस साइड में भाई दोनों रास्ता होगा, ठीक है। एंड सेम टू सेम भाई इस साइड में 3 घर होगा एंड इस साइड में भाई 3 घर होगा, मतलब आप समझ सकते हो भाई ऐसा भाई फ्यूचर प्लान है। एंड इस साइड में भाई ये वाला जो रोड है ना ये कनेक्ट होगा। एंड इसके आगे रुको, सबसे पहले भाई इस साइड में ये वाला जो जगह देख पा रहे हो इसमें रहेगा भाई फार्म, मतलब इसमें भाई कुछ भी फार्म रह सकता है, ठीक है। तो आप लोग भाई समझ चुके हो भाई ऐसा भाई फ्यूचर प्लान है। मतलब अभी तो भाई मैं उधर आपको दिखाऊंगा भी ना तो आप लोग भाई कुछ समझ नहीं आएगा। इस जगह पे भाई वो सारा चीज होने वाला है, तो आपको भाई सिर्फ ऐसा ही दिखा दूंगा तो आप लोग कुछ भाई समझ नहीं पाओगे। तो मैं भाई वही एकदम प्लान करके बना रहा हूँ, तो इसीलिए भाई थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है और कुछ भी नहीं। एंड ये वाले वीडियो को भाई सच में भाई आप यकीन नहीं मानोगे भाई, 2 घंटा लगा भाई पूरा एकदम खेलने के बाद, मतलब समझ ही सकते हो भाई। आप लोग थोड़ा सा भाई प्यार दिखा दो बस, और कुछ नहीं चाहिए यार। एंड भाई चलो आगे चलते हैं। आज के लिए भाई इतना ही। एंड आज और इधर भी कुछ करने का बाकी है क्या? नहीं भाई, और इधर भाई कुछ करने का बाकी नहीं है। नेक्स्ट डे में भाई इस साइड में देखो जॉन का परमानेंट शॉप तो भाई एकदम सब कुछ हो चुका है। एंड इधर से भाई हम लोग का न्यू भाई जर्नी स्टार्ट होता है। और तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं भाई और एक न्यू वीडियो के साथ। एंड वीडियो पसंद आए तो भाई लाइक Subscribe एंड Share कर देना। तो अभी तो भाई 9 नहीं बजे है ना, 9 बजे इधर भाई दुकान खुलेगा जॉन। एंड चलो अभी तो इस साइड में कुछ भी नहीं है, तो इधर भाई मेरा भी घर होगा एक दिन ना एक दिन, तो उसके लिए भाई वेट कर लेना। तो मिलते हैं भाई और एक न्यू वीडियो के साथ। आप लोग हेल्दी रहना भाई, जो भी काम कर रहे हो सही से करना। एंड चैनल पे न्यू आए तो भाई Subscribe कर देना, वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई लाइक भी कर देना, एंड आपके फ्रेंड के साथ भी Share भी कर देना। तो चलो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।